standard deviation क्या होता है और क्यों इसकी ज़रूरत पड़ती है हमें, वो कौन से सिनेरियोज हैं जब हमें standard deviation की ज़रूरत पड़ सकती है, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि standard deviation अगर calculate करना हो बाय हैंड तो वो हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका है एक्चुअल mean method और दूसरा तरीका है Assumed mean method. हम दोनों डिस्कस करेंगे और ये भी देखेंगे कौन सा तरीका ज़्यादा बेटर रहेगा किस सिचुएशन में। सबसे पहले मैंने ये method पिक किया, एक्चुअल mean method, और इसका जो फार्मूला होगा standard deviation calculate करने का वो होगा standard deviation equal to under root sum of x minus x bar का स्क्वायर डिवाइड बाय, ये फार्मूला हुआ standard deviation निकालने का, किस method से? एक्चुअल mean method से। अब सबसे पहले हम एक डाटा सीरीज ले लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास ये x की डाटा सीरीज है। अब इस फॉर्मूले में जो x है वो क्या है, वो इस सीरीज की वैल्यू को इंडिकेट कर रहा है। इसके बाद हमें निकालना है क्या, x बार। x बार यानी x mean, और x mean निकालने का मतलब है sum of x divide by number of terms. Sum of x का मतलब है कि हमें इन सब का टोटल निकालना पड़ेगा, तो मैंने लिख दिया सम ऑफ x, और इसका जब आप टोटल करेंगे तो ये आ गया हमारा 70। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यानी 70 डिवाइड बाय n, n कितना है 1 2 3 4 5, जितनी नंबर ऑफ टर्म्स हैं यानी जितनी ऑब्जर्वेशन है वो है 5। अगर आप इसे calculate करेंगे तो ये आ जाएगा 14, राइट। तो अब हमारा x निकल चुका है, x बार निकल चुका है यानी mean निकल चुका है। अब क्या करना है हमें, हमें बनाना है x minus x mean. X mean की वैल्यू कितनी है 14, तो यानी हर एक आइट्रेशन में से हम क्या करेंगे 14 लेस कर देंगे। तो 10 माइनस 14 कितना हुआ, ये आ गया माइनस फोर। इसी तरीके से जब आप हर एक वैल्यू में से ये 14 लेस करेंगे तो आपके पास वैल्यूज जो आएंगी वो होंगी ये। अब हमारे पास x माइनस एक्स बार भी आ चुका है। अब क्या करना है, हमें इसका स्क्वायर करना है। यहाँ पर हम लिख देते हैं x माइनस एक्स mean का होल स्क्वायर। होल स्क्वायर का मतलब है माइनस फोर का अब होल स्क्वायर करो तो कितना आएगा 16, माइनस टू का होल स्क्वायर 4, इसी तरीके से बाकी वैल्यूज का। अब हमें क्या करना है, सम ऑफ यानी जो हमारे पास स्क्वायर आया है इसका सम कर देना है। तो यहाँ पर सम कर दीजिए। अब ये वैल्यूज हमें क्या करनी है, इस फॉर्मूले में पुट कर देनी है। पुट करते हैं तो Summation of x minus x mean का होल स्क्वायर, यानी ये वाली वैल्यू कितनी है 58 divide by n, number of terms कितनी थी हमारे पास 5, तो इसे 5 से डिवाइड कर देते हैं और इसका स्क्वायर रूट इसे calculate कर लीजिए, ये आ गई हमारे पास 11.6 और जब इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये आ गई 3.4। तो ये हमारा standard deviation हुआ किस method से, एक्चुअल mean method से। आप दूसरा तरीका ट्राई करते हैं Assumed mean method, उससे भी आपका रिजल्ट सेम आएगा, लेकिन कब आप कौन सा तरीका यूज करें। तो देखिए अगर आपकी ये जो मीन वैल्यू है अगर ये पॉइंट में आ रही है तो बेटर रहेगा कि आप Assumed mean method से calculate करें, फिर आपको ये इजी पड़ेगा। और अगर ये फ्रैक्शन में नहीं है, पॉइंट में नहीं है, तब आप एक्चुअल mean method यूज कर सकते हैं। हालांकि रिजल्ट दोनों से सेम ही आना है, आपको जो अप्रोच बेटर लगे उससे आप कर सकते हैं, लेकिन अगर पॉइंट में आता है तो Assumed mean method से कैलकुलेशन थोड़ी इजी हो जाएगी आपके लिए। चलिए मूव करते हैं Assumed mean method पर। तो Assumed mean method से standard deviation निकालने का जो फार्मूला होता है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, sigma d square by n minus sigma d by n का होल स्क्वायर। ये फार्मूला हुआ हमारा standard deviation निकालने का बाय Assumed mean method. अब यहाँ पर ये d क्या है, तो d होगा आपका x माइनस ए। अब a क्या है, a है आपका Assumed mean. Assumed mean यानी किसी भी नंबर को जो आपको x सीरीज दी होगी, मैं यहाँ पे x सीरीज बना देता हूँ कि इसमें से किसी भी नंबर को आप एज्यूम कर सकते हैं कि मैं इसे मान के चल रहा हूँ ये मेरा मीन है। हालांकि वैल्यू कोई भी मान सकते हैं, लेकिन अगर आपकी वैल्यू सीक्वेंस में है तो अगर आप मिडिल मोस्ट को मानेंगे तो कैलकुलेशन थोड़ी इजी हो जाएगी, बाकी और कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर मिड वैल्यू यानी 13 को Assumed mean मानूंगा। तो इसे calculate करते हैं, सबसे पहले d निकालते हैं। तो d निकालने का फॉर्मूला आपको पता ही है, a लेस करना है, a मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, कितना माना मैंने 13, तो यानी x माइनस थर्टीन हमें करना है। x क्या है, ये 10 है, 10 माइनस थर्टीन कितना हुआ माइनस थ्री, ऐसे ही 12 माइनस थर्टीन कितना हुआ माइनस वन। इसी तरीके से बाकी वैल्यूज आप निकाल लीजिए। ये आ गया हमारा d। अब क्या करना है, देखो यहाँ पर हमें चाहिए सम ऑफ d, तो सम ऑफ d हम यहाँ पर निकाल देते हैं, इन सब का टोटल ये आ गया हमारे पास 5। अब हमें और क्या चाहिए, n हमें पता ही है, नंबर ऑफ टर्म्स 5 है हमारे पास, तो मैं ये भी लिख देता हूँ n five, one two three four five. अब निकालना है हमें d स्क्वायर, तो एक d स्क्वायर निकालते हैं और उसके बाद इसका सम करना है। तो थ्री थ्री जा नाइन, वन वन जा वन, इसी तरीके से बाकी निकाल लीजिए। हमें क्या चाहिए? सम ऑफ डी स्क्वायर, तो सम ऑफ डी स्क्वायर हमारे पास आ गया, इनका टोटल कर लीजिए, ये आ गया हमारे पास 63। अब बस इनकी वैल्यू इस फॉर्मूले में पुट कर दीजिए, तो standard deviation sum of D square कितना आया? 63, 63 बाय एन यानी 5 माइनस सम ऑफ डी यानी 5 बाय एन, एन कितना है? 5 का होल स्क्वायर, तो 5 से 5 कट गया यानी ये 1 का स्क्वायर रह गया, यानी हमारे पास जो वैल्यू आई वो आ गई 5 से डिवाइड करो 63 को, ये आ गया 12.6 माइनस 1, ये आ गया 11.6, रिजल्ट आया 3.4। ये देखिए, यही हमारा एक्चुअल mean method से भी रिजल्ट आया था और यही हमारा एज्यूम्ड mean method से भी आया। तो आप तरीका कोई भी यूज़ कर सकते हैं, रिजल्ट सेम ही आएगा। तो ये हमने सीखा कि standard deviation हम किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। आई होप कि standard deviation किस तरीके से निकालते हैं, क्या होता है, कब यूज़ कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी और ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। All the best, keep watching.